तो आगे देखाइज आप सब का माई चैनल पर मैं वोकाज सिंग और आज हम लोग बात करने बाले मास्टर लीक के वारे में तो बहुत दिनों के बाद में खेल रहा हूं अब यह कुछ चीज़ ठीक कर दीगे मास्टर लीग या फिर चानीज वर्सन में जो प्लीज वेट प् करता दो कि आज इवेंट है तो अपने सेफ करना सुरू कर दो तकरीवन लोगों के 500 जादा होई गये होंगे तो मैं कहूंगा ज्यादा सेफ करना क्योंकि बड़ा इवेंट हो सकता और अच्छे पोकिमों सब्सक्राइब होना चाहिए क्योंकि अपरील आगया तो हो सकते अ करना सुरू करतो क्योंकि अच्छे पोकिमों सब्सक्राइब होना की चांसे सूत्रों के हवाले से बता चला है सबसे जादा डॉमिनेटिंगे लगता है इसका टुमूव एक तगड़ा मूब है उपर से एजिलीटी है स्वार्ट डैंस इसका क्रिटिकल हिट देता है यह इसके लाब है सबस्क्राइब तो आपके लिए अच्छानी हो क्योंकि आपके लिए दूम स्लाइस का उफशन नहीं आता है और फिर भी मैं कहूंगा सब्सक्राइब कर सकता है और टेक्निश्य अबलिटी होता है इसके पास जो कमजोर मुप को पावर अप कर देता है तो उ हम लोगे अर्टरेज का सब्सक्राइब करता है क्योंकि से फैरी टाइब से डॉमिनेटिंग होते माश्टली में और फैरी टाइब से कोई भी पोकेमोन इम्यून नहीं होता है कुछ पोकिमोन होते जो कम डैमेज लेते पर डैमेज ज़रूर लेते इसलिए मैं इस पार्टर पर रखा था एजिलीटी पर यह भी खतम हो गया यह प्रॉबलम हो था एजिलीटी के साथ कि अगर आप अगर आप रखते हो यह पर रेस्ट रखोंगे तो तो कुछ ना कुछ आपको इधर उदर करना पड़ता है अब इस सामने लुका रही हो था इसलिए मैंने यहां पर पर रखा दिया अब किसी को नहीं पता एंकोर था तो बता तो जब किसी पूकी मून पर एंकोर पड़ता है ना तूप कि मून 3-4 तर उसी मूब को बारबास्त माल करता है तो यह मैं चाहता था और मैंने इसलिए बारा सिंगा को बेज आप हमारी हाला तो बहुत खराब है इसको चेंज करना चाहता हूं एक और टूब पड़ा गया लुकारियों अब मेरे लिए चांस है तो मैं जल्दी से डाक कर लेकिया आता हूं और डाक रहे है लेकिन पर हमें इस्ट की विप ज़्यादा जरू होता है फिलाल क्योंकि इसको वीवाइल है और मैं नहीं चाहता है युँआं मैरे ज्यादा रडенसिनी हो अगर किसी नहीं पता में बताता हूं दो वीऑल के पास मेरेन बहूर डयट्यो करता है। डूब करते इपक्रणी पॉम स्पीड शूब अच्छी मो प्रेंस यह उर्पता है नोटीच की आ हूए हुआ है वहिवाइल के पास प्रें तो अगर सपीड चाहिए की साथ क्लिक कर सकते लिए जांक है कि अच्छा पीओ मौन है के साम है जैट जो बहुत जादा बड़े होते हैं और सपीड भी बहुत मुआ होता है बाफिवाट जादा होता है अच्छी बात यह है कि हमारे पास था तो उसने हमें बचा दिया पर यह क्या देख रहा है पर इसको नहीं पता था कोई ना हम बता देंगी इस बात तो यह पड़ा एक और मूब और गया विवाइल विवाइल बहुत खतरनाक हो सकता है मैं कभी भी किसी भी बंदे को अगर विवाइल के साथ दिखता नहीं तो मेर पर मैं जी मूब लगा रहा हूं क्योंकि जैब्रोस मर जाए तो ज्यादा अच्छोगा मैंने चाहता जैब्रोस जिंदा बचे पर बंदे ने पोकिमोन चेंज कर थी आया जैग याड यह मर गया अरे यारी जैफरेट अबिलीटी दिए कर ना सूपर एफेक्टिव तो एक म इसमें से उसके बाद तो भाई एरटेल का करिस्मा पर हारा जरूरते तरह स्थ जूट नहीं बूलेगे एक वार जारे मोई जो आपको आगे भी देखने हो मिले अगर लैविटेड वाला गेंगार सब्लाइब बहुत जाई फूकि होता और इस ओप्वोनिन के गलती यह दी कि इसने देखा लेविटेर तो इसे चींज कर दीना चाहिए पर यह साथ चींज करने के मूड में नहीं था तो मैंने स्टीलिंग्स लेकर आया हूँ और अगर कोई सोचे कि स्टीलिंग्स कैसा पोकिमों होगा आपके सूट के लिए हार्ड सूट के लिए दॉमिनेटिंग वोकिमों होता है अगर आपको फिशर स्तमाल करते हैं अगर चीज में बताओ कोई नहीं बताएगा आपको अगर आपको एक अच्छा स्टेलर बनना गौड लेबल स्टेलर बनना तो यह मैं आपको बहुत अच्छा स्टेलर भी हूँ और स्टील टीम के साथ म रख दो ठीक है फिशर रख दो रैस लीप टॉट फंद्रा वार फिशर मारेगा आपका स्टीलिंग कोई नहीं रुख पाएगा आपको टपाटब मारता जाएगा और फंद्रा फिशर में से चार फिशर होंगे लिखके दे सकता हूं मैं और बंदे के पूकी मोन ही 6 होते है तो चार आपका स्टीलिंग्स ही खा जाएगा तो यह बहुत जादा उपी होगा अगर आप में से कोई वान हीट की लावार है मेरे गिल्ड में बहुत सार लवार है से तो एक भाई को मैं जानता हूं जितको मैं रेकमेंड करूंगा ओबियसली कि आप डिक के साथ ना फिश कर सकता है पर हाँ फिजिकली कोई इसको हाथ नहीं लगा सकता अच्छे से पालकिया तक डरता है उसको वाटर इंपैट भी दो बार लगता है और दो बार पड़ेगा तभी अगर उसका बूश्ट हो जाते तब नहीं तो उसके अलावा भी स्टीलिंग्स को रोखना बहुत होता है अगर फिशर मारने पर आओ तो आप अगर पाप करने पर आओ तो महा पाप ही मन जाओ और यह ट्राय करना कोई नीटी ठीक है आप सामने सच बता रहा हूं हम भी यह करना चाहते है पर मैं नहीं ऐसा ड्रागन टेल मेरे को इसलिए अच्छा रहता है क्योंकि कभी पर गेंगा डेस्टिनी बॉंड पर लगा लेता और कभी कबर में जरुद पढ़ती है कि जो पोकेवन बुष्ट हो गया होता है तो ड्रागन टेल लगा कर उसे बाजू हटा सकते हो कभी कबर उसे मारने से ज्याद बाजू हटाना जरूरी होता है तो उसलिए मैंने अपने पर आप डिपेंड करते हैं अगर अपने लैंडर को तो इस बार मैं पता दो हमारे लैंडर ऑद अ में पर हमें इसको इसको करेंगा सथी से मुआ यह हो और यह मर्या इस बहुत यह अच्छे पूकी बॉन इसकुर्ण मेरे को इंगार मिला जा दा मैं चाहा मेरे पर याद ब वाला लैंडरोस बहुत जोदा खतरनाक होता है मतलब सोच लो फ्लाइंग और ग्राउंड टाइप के मूज बहुत जोदा डामेज देते हैं अगर आपके पास बोन है मतलब जो ग्राउंड टाइप मूज बूश्ट करता है पावर वह है तो भाई आपको वह एक एक हीड में अब घृष्ट हम हम आपको दूसरे बैटल दिखासे वसी हो रहा था बार-बाद तो उस पर इस बार भी वैसे खटम हो गया इस बार मैं पत्ता नहीं कैसे मतलब पांच बिनाहरे चेविनाहरे सात बिनाहरे पहुँचा था उसके एक पर एक उसका एक ही आरा ठीक हमें एक ह जादा गंदा हो गया तो यह कांडव यूजलेस भी हो गया पर मैं जल्दी खेल खतम कर दूंगा मेरे को तो बस ड्राइगन टांस चाहिए था यह बहुत शाना है तो बस ट्रॉंग मूव उता है पर इसके कॉंसिक्वेंसे सोते हैं आपको पोकिमोन को डिफेंस और स्पेसल काँड़ी पैंस होता है को पहले माना जरूरी होता है एक्चुली बत जादा खतरनाक नहीं होता है उपर से यह बहुत सारे स्टैटर। अगर च्टाटीज भाइस किलने जाओ तो बतक खतरनाग होता है वागी में इसको पकड़ के अराम से पेल दिया जा सकता है गिंगार के बदॉलत पर बतक के पास लेबिटेड भी होता है तो हाँ अच्छे होते बतक के पास सामने हमने पकड़ा था स्विकून को मैंने टॉन लगा हो सकती है तो सोचेगा जल्दी से रेस्ट और स्लीफ टॉक लगा मारो पर बंदा सामने सामने के लड़ा ही लड़ रहा था बस स्वीचिंग लगा सकता है तो यह जादा प्रॉल्म नहीं होना चाहिए पता नहीं क्यों बतक को क्यों अटाइक क्यों कि वह जादा इजीली टिक पाता साइट और उससा तो मार भी पाता धीरे-दीर करके या फिर उसके पार साइको स्विक्ट होता पर स्नोल इस तो मतलब इसको तो ठीक बूस्ट करना चाहूंगा मैं और फ्लाश कैनल लगा सरता हूं तो यह लगा और यह देख रहो ना बहुत अच्छा होता है इसका डिफेंस स्पेसल्टी बंस दोनों और यह डेड़ है फाइनली जी मुव के सा तो यह बंद है फाइनली हार चुक है तो होपके से को वीडिय होते लिगी और मिलते हैं आपसे नेस्ट वीडियो में